की report की बात करें तो positivity है और on the face of it तो positivity ही दिख रही है Right, I think यहाँ पे panelists में सिर्फ अविनाश ऐसे होंगे जिनको मैं brokerage का नाम नहीं लूँगा लेकिन आज से 10 साल पहले एक brokerage ने parts valuation एक बहुत बड़े private sector bank का किया था अविनाश आपको याद है और उसमें उनकी bank की branches की real estate की value मतलब real estate का इतनी madness होई थी real estate stocks की अविनाश आपको याद है क्या शायद state bank की उपर उस brokerage ने valuation निकाला था जिसमें उसकी branches की real estate value भी निकाल दी थी लोग उस जैसे zone में तो नहीं है अभी बट हाँ लग रहा है कि real estate पे एक वापिस से super cycle शुरू हो रहा है आपको याद है वह report बिल्कुल जै लेकिन इस बार मुझे लग रहा है कि जो super cycle मानसी का बता रही है मेरे ख्याल से अभी लोग काफी सुल्जे हुए हैं obviously value आप real estate हर component की अगर आप value निकालोगे तो उससे real estate companies की value बनेगी नहीं मेरे ख्याल से कितनी ज़्यादा quickly inventories भी move होती है और plus कितनी balance sheets lean और fit होती है कितना कम कर जाए यह सब मेरे ख्याल से अभी जो नए real estate के cycle में हम देखेंगे वो only quality players successful होगे मुझे लग रहा है कि रेरा आने के बाद तो काफी छोटे players completely market से निकल गए हैं काफी distress sale भी हो चुका है तो मेरे ख्याल से real estate market और real estate में market में अगर किसी को invest करना है तो कम से कम देड़ दो साल का time frame रखे क्योंकि देखे यह कोई manufacturing company का जैसा sector नहीं है इसमें you know every quarter will not be the same quarter तो अगर देड़ दो साल का time frame कोई रखना चाहे तो मेरे क्याल से काफी अच्छे विकल्ब है जैसे गोद्रेस properties है और है महिंद्रा life space है सोबा developers है सारे quality players है और काफी corporates और retail sector को cater करते हैं तो definitely long term prospects अच्छे हैं लेकिन markets में जब भी आपको गिरावट मिलेगी तब थोड़ा थोड़ा करके SIP के point of view से यहाँ पे निवेश करें क्योंकि secular growth तो definitely आएगा बट उसमें time frame लंबा निवेश करने का एक बहुत बड़ा importance है जो investors को याद में रखना चाहिए क्योंकि quarterly run rate हो सकता है कि एक quarter में उपर हो एक quarter में नीचे हो बट 12 months का जो trend line दिख रहा है वो काफी positive है In fact real estate की बात कर रहे हैं तो आपको एक बार viewers को यह बता दे की बात कर्षा एक बात कर दो सकता है